तो देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड भी कंप्लीट हो गया है और मैंने यहाँ पे ये धागा कट करके स्लिप स्टिच कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे गांठ लगा के फिर मैं इसको एक साथ निकाल दूंगी। तो अगर आप एक ही कलर के साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इसी कलर के साथ आप आगे वाला बना सकते हैं। मैं यहाँ पे कलर चेंज कर रही हूँ और इतना बनाने में मुझे हंड्रेड ग्राम में कुछ दस ग्राम ऊन बची होगी, दस ग्राम से भी कम ऊन बची है, ठीक है। तो अभी मैं ये गोल्डन कलर ले रही हूँ, ठीक है। ये भी हंड्रेड परसेंट कॉटन है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले एक सिंपल सा नॉट इस तरह, ठीक है। अब देखिए, अब आप अगर आपका यहाँ पे ख़त्म हो रहा है तो इसी में से आप डायरेक्ट शुरू कर सकते हैं, ठीक है। मैं आप वरना आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। अगर आप दूसरा धागा यूज़ कर रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ये देखिए, ये जो बीच वाला पोर्शन है इसी में, ठीक है, इसमें इस तरह से सिंगल क्रोचेट लिया, एक दो, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोचेट हो गया। अब एक और डबल क्रोचेट इसमें दो, ठीक है, एक दो तीन चेन, तीन चेन लेके ये देखिए, फिर यहाँ पे ये दोनों को ये देखिए एक एक चेन ले रही हूँ मैं, और फिर यहाँ से वापस निकालेंगे धागे को और ये सिंगल क्रोचेट इस तरह का एक डॉट बन जाएगा। और फिर से दो डबल क्रोचेट, एक और ये दो, ठीक है, इस तरह से। अब आगे वाले, आगे देखिए आगे क्या करना है, अभी इसमें स्किप करना होता है तो आगे जो ये गैप है इसमें हम एक सिंगल क्रोचेट लेंगे। अब फिर डबल क्रोचेट आगे वाली गैप में फिर बनाएंगे एक, इस बार तीन लेने हैं, ठीक है, दो और ये तीन डबल क्रोचेट, ठीक है। अब तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, ये पोर्शन एकदम सेम है। और फिर देखिए, ये देखिए दोनों चेन्स में से निकाला धागे को, यहाँ से पकड़ा और ये सिंगल क्रोचेट, ओके। अब फिर से इसी चेन में तीन डबल क्रोचेट लेंगे, एक दो और ये तीन, ठीक है। ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब देखिए, अब फिर से एक चेन को हम स्किप करेंगे और सिंगल क्रोचेट, ओके। अब आगे फिर इसी तरह से डबल क्रोचेट, इसमें तीन लेंगे, एक दो और ये तीन, एक मिनट।
तीन, ठीक है। अब वापस से तीन चेन, एक दो तीन, ये चेन्स में से निकाला और फिर यहाँ पे तीन डबल क्रोचेट, एक दो और ये तीन, ओके। अब फिर एक सिंगल क्रोचेट आएगा यहाँ पे आगे जो गैप है इसमें, और अब वापस से हमें यही रिपीट करना है दो, दो डबल क्रोचेट वाला, ठीक है। वापस ये देखिए लास्ट वाला है, एक और ये दो, ठीक है, दो डबल क्रोचेट ले लिए। अब तीन चेन, एक दो तीन, और फिर वापस सेम रिपीट करना है और वापस से दो डबल क्रोचेट, एक और ये दो। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से दिखेगा अभी, ये देखिए, ठीक है। अब आगे फिर यहाँ से ये देखिए डबल क्रोचेट ले रही हूँ और अभी दोनों को एक साथ लेना है चेन्स को, ठीक है। ये दोनों एक साथ ले रही हूँ देखिए, और सिर्फ एक ही बार निकालना है धागों में से। ये देखिए हाफ, ओके। अब फिर से एक बार पकड़ा, अब वापस से ये दो एक ही बार निकालेंगे। ये देखिए दो धागों में से ये धागा रहने देना है। अब फिर एक और बार डबल क्रोचेट और इन दोनों धागों में से निकालेंगे। और अब देखिए अब चार धागे हो गए ऊपर <clears throat> सॉरी, अब सब में से एक साथ, तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। अब फिर वापस आगे रिपीट शुरू कर देना है, जैसे कि हमने पहले बनाया बिल्कुल वैसे ही, एक और ये दो डबल क्रोचेट, एक दो तीन चेन, और फिर यहाँ से सिंगल क्रोचेट करते हुए ये डॉट बनेगा, यानी कि शेल बनेगा हमारा एक, और ये दो डबल क्रोचेट, फिर ये आगे वाली जो गैप है इसमें सिंगल क्रोचेट, और फिर से डबल क्रोचेट शुरू कर देंगे, एक दो और ये तीन, ठीक है। और फिर वापस से तीन चेन लेंगे और बस इसी तरह से हम रिपीट करते हुए ये राउंड हम कंप्लीट करेंगे। देखिए एक और बार दिखा देती हूँ कि ये कैसे करना है, ठीक है। ये इस तरह से हो गया। अब ये वाला राउंड मैं एक और बार रिपीट कर देती हूँ। अब देखिए फिर से इस तरह से डबल क्रोचेट, अब ये दोनों को लेना है, ठीक है। दोनों को इस तरह से पकड़ा, अब एक ही बार निकालना है इन दोनों धागों में से, ठीक है। ये निकाल दिया, ओके। अब फिर से एक बार ये पूरा नहीं निकालना है, अब वापस से डबल क्रोचेट, अब फिर से दोनों धागे लेने हैं ये, और ये इस तरह से एक, ओके। अब वापस दो ये दो हो गए दोनों में से ही। अब ऊपर चार धागे आ गए इस तरह से देखिए। अब चारों में से एक साथ और फिर से जैसे कि मैंने कहा उसी तरह से रिपीट करना है। तो बस इसी तरह से एकदम सिंपल सा है, बना देते हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि कैसे करना है ये वाला राउंड। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कंप्लीट हो गया है यहाँ तक और मैंने यहाँ पे स्लिप स्टिच कर दिया है और अब यहाँ से कट कर दूंगी, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो देखिए, अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे thalposh के डिज़ाइन के साथ, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए बाय।